अब गोलियों से साफ पता चल लाए आगे कम से कम दस बारा बंदे बैठे हैं और मैं क्या करता हूँ बेवो गुफों की तरह इनके मूँ पे गाड़ी रोग देता हूँ तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत है आपका एक विरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े इंटर्ण्स पबजी दों वाईल के प्ले वीडियो में इसमें तुम्हारा भाई दस बंदों के बीच गुच जाता है और वहाँ पे जो ह वी गिने चुने बंदे आयोते हैं उन्हें पेलने के लिए आगे निकल पड़ता हूं मैं एक सस्ती सकारेल है और जूस बहुत है और इसे बोलते हैं एक निशाने से दो तीर मारना मतलब पीछे भी बंदा होता है आगी भी बंदा होता है और दोनों एक ही बार में ठिल जाते हैं और अपने सस्ते सपरे का दोस्त मैं देना चाहता हूँ ये सकारेल के बखवास से लूहा साइट को ठीक है मतलब एक छेद होता है यार कंदू कुछ नहीं दिखता हूँ उस छेद से कैसे बंदे पे लूँ खेर अब बहाना हो चुका है तो जो भी लूट पड़ी होती है इन पे सब को लूट ले ताओ तीन बंदे यहां पे ठिल जाते हैं तीन किल धैड पैड मिल जाती है और एक भालू आला बंदा भी भगाता है यार पता नहीं वो किधर पे चला गया खेर उसे छोड़ो आगे रस करने जा रहो हूँ क्योंकि यार आगे बंदे बैठे पड़े है और यहां पे यार अपना ही रिवाइव रिवाइव चला है ठीक है इनको किसने नो किया कब नो किया हमें कंदू नहीं पता मुझे बस इतना पता यार किल मिल गई तो सब सही है और देखो मेरे ख्याल से पांच किल कर चुकाओ में और अभी तक अभी तक तुम्हारे भाई के पास एक हेलमेट नहीं है ठीक है मतलब यार अप से सोचराओ में उठाना ही छोड़ दू ये सफेट टोपी ही काम आती है मेरे खैर यहां पे बाट बूट आये होते और बाट गद्दू कुछ नहीं मिलता खैर जो भी लूट पड़ी होती है मैं देड़ पैड लूटता हूं और आगे बाट दिखता है मुझे और बाट के साथ कोई और भी होता है अब देखो वो उपर जो बंदा था उसके बाट डेमेज देता हूं मैं तो रस करना पड़ेगा और यहां पर भाईया पूरे एक्शियोन फिलम की फिलिंग आ जाती है वो भी महंगी वाली मतलब मैं भगके जा रहा हूं इधर उदर भग रहा हूं मैं कान के बगल से गोलिया जारी है फूप हां सारी आवाजे यही पर आ जाती है मुझे और गोली एक भी नहीं लगती मतलब गोली लगेगी भी कैसे यार सस्ती गन चला रहे हैं भाई यूएम पी फोटी फाइब चला रहे हैं लेकिन यार जब कान के बगल से जारी थी ना गोलिया जो ही आवाज आई मजा टैप आ गया खेर जो भी ओ आवाजों के मज़े ले लिया अब बंदों को पिलना पड़ेगा क्योंकि किल भी चाहिए जिंदगी में और बंदे यही नीचे बैठे पड़े हैं और यहां पर यह दोनों भाई एक छोटे सस्ते कंठेनर के अंदर सिमट के बैठे होते हैं हादा मैं उपर से देखता हूँ भाई का टीबी भी ले रहे होते हैं लेकिन गूली पहुँचाती है भाई तक तो इन दोनों को पेल दिया और जैसे तैसे करके जोर्ज खाली हो गया है भाई 9 किलोग है मुझे सही बता रहा हूँ बिस्वास निवरा इस बात पे क्योंकि जोर्ज अब इतनी बक्वास जगा हो गई है कोई आता ही नहीं ठीक है ये जो बोड़ भी मिलाना भाई या बड़ी मुश्किल से मिलते हैं ये बोड़ भी कोई दिखता ही नहीं जोर्ज में ये नया सीजन बहुत बक्वास रहा खासकर जोर्ज वालों के लिए यार कोई आता ही नहीं है खैर जो भी हो उन सब को पेल दिया अब आगे जा रहें क्योंकि देखो यार आपको दिखाऊंगा मैं जोर्ज नहीं आते बंदे तो जाते किदर हैं और दस बंदों से भी लड़ेंगे एक साथ लेकिन वो थोड़ा आगे जाके होगा और आपको पता यार क्या टाइम है ये तो इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और भी गलत सीन करूँ हम धैड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एकस बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स, क्रिकेट, फुटबोल, बॉली बॉल, बास्केट बॉल और कौन सा बॉल होता है इन सारे चीजों पर बैट लगा सकते हो और अपने प्रेडिक्शन स्किल्स के तुरू पैसे हन कर सकते हो साथी साथ इसमें आपको 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके फर्स डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो की कमेंट सेक्शियों में दिया गया होगा और पैसे विड्रो करदा भी हलवा यार इसमें मतलब पेटियम, पेपाल, गूगल पे, कंदू पे, सब कुछ है इसमें तो हाँ यार अगर आपको इस चीज का सौक है तो आप इसे जरू ट्राइगरो इसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टूप में अब देखो यहां पे हम पे गाड़ी से आते टैम उस जगह से फाइरिंग होती है जिस जगह का मेरे ख्याल से मैप में ही नाम नहीं है ठीक है मतलब इतनी सस्ती जगह है भहिया मैप में नाम तक नहीं दे रखा है सोचो क्या ही लूट मिलती होगी वहां पे क्या ही कौन जाता होगा ख्यार यहां पे हमारे कुछ खतरनाग बंदे जा रखे जो भहिया बिल्कुल पेल के रख देते बंदों को तो यहां पे यह सस्ती पानी वाली जगह में आ जाता हूँ है ना मतलब यार घरों के बगल में पानी उरखा है क्या ही सीने इस जगह के और देखो ऐसी जगाओं में अगर आप अंधार हस करते हो न चाहे आप कितने ही चौड में खेलो कितना ही बढ़िया खेलो लेकिन बंदे जो साइड में चुपे वे होते भाईया वो ऐसा धप्पा करेंगे कि सिधा पेटी वनाएंगे आपकी अब ये लोग ऐसी जगह पे चड़ें जहां पे यार मुझे पता भी नहीं है कि जाना कैसे उसके उपर ठीक है मतलब एक तो यार ये लोग इतनी चोटी सी जगह में आएं जहां पे नाम भी नहीं है उसके उपर से भाई लोगों को चट के उपर चड़ना है तो करना क्या था पानी है बिल्कुल खत्रा है यार पेटी बूटी कभी भी बन सकती है लेकिन रस तो करना ही पड़ेगा किल और केटी कैसे बढ़ेगी तो मैं इस चट के उपर अभी भी एक बन दा बचा हुआ है तो करना क्या था मैं ये नेड लेता हूँ हाँ देखो मुझे पता है नेड करने से पहले ही पता है कि नहीं फटेगा लेकिन थोड़ी सी उमीद थी क्योंकि बंदा उपर ये यार कैसे नहीं फटेगा बंदा और कैसे नहीं फटेगा बंदा यार इसका जवाब मेरे पास खुद नहीं है पप जी को भी नहीं पता होगा इसका जवाब ठीक है बिलकूल उपर लेटा है उपर ही नेड़ फेका उसके बाद भी भाई नीठीले और इन लोगों के लिए यार बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा है मतलब एक तो भाई लोग अपनी रैंक बचाने के लिए यहाँ पे केम्पिंग डालके बैठे चत के उपर बिल्कुल मतलब चत के उपर पेड़ गिर रखा है बहुत ही खतरनाक खेर जो भी ओ इन दोनों की पेटी अम बना देते हैं जो भी सस्ती लूट पड़ी होती है वैसे काफी मेरे ख्याल से जाधा बढ़िया लूट इन पे है हम से जोर्ज में तो भाईया कद्दू कुछ नहीं मिलता आजकल और देखो इस जगह पे मुझे रस करना बिल्कुल भी पस्तन नहीं यह मतलब पानी है भाईया भग भी नहीं सकते दर उदर लेकिन यार मजबूरी थी देखो किल और केढ़ी के लिए क्या-क्या करना पड़ता है कहां कहां जाना पड़ता है खेर उसके बाद मैं वहाँ पे आता हूं आखिरकार जहां पे मैं पहले जा रहा था रूज़ाओ की पाढ़ी और देखो जरा पबजी के गलत में से ठीक है गाड़ी भईया छट के उपर पड़ी है और ये गिलिज पता नहीं कितने सालों से यहां पे भईया इनसे सही नहीं किया गया इसी में मेरा दिमाग खराब होता है और मैं गाड़ी नीचे पटक देता हूं और यहां पे लगता है यार मैं अकेला बंदा नहीं हूं जिसको रुजोक की पहाड़ी बहुत ही जादा पसंद है तो मेरे नीचे आते ही भईया एक गाड़ी और आजाती है मतलब यार पहले ही आजाते है थोड़ी किल कर लेता मैं खेर गाड़ी उपर आ चुकी है और जहां तक मुझे लग रहा है यार इन्हें पता है हम भी नीचे हैं क्योंकि जो बे रहमी से मैंने गाड़ी पटकी न जमीन पे आवाज सबको आ गई होगी तो उपर से एक बंदा भालू के कपड़े में नीचे की तरफ भग रहा होता है तो करना क्या था है और मैं भी पकड़ लेता हूँ भाई को इधर राइट में ही नॉप किया दूने और यहां पे न मुझे मेरे कर्मो की सजा मिल लए है ठीक हर बार पता नहीं कितने मैंचे जो चुके हर बार मैं बोलता हूँ यूएंपी सस्ती गन ठीक है इस बार यार तुम्हारे भाई की यूएंपी से ही पेटी बनने वाली थी तो मुझे लगता है यार बन करना पड़ खेलना खेल आपको भी पता है ऐसा नहीं होने वाला यूएंपी सस्ती गन है और तब तक रहेगी जब तक ये ठीक नहीं करते इस गन को खेल यूएंपी से नोक किया और फिनिश करने के लिए भाई लोग नेट कर रहे होते हम पे और यहां पे ना बस एक ही चीज हो रही है वो है हीलिंग की बरबादी और यार वो जो भालू के कपड़े में बंदा भगा था भाई वो नहीं ठीला मतलब नोक करके इतनी सारी गूली चलाई उस पे मेरे टिममेट ने भी भाई को पेला लेकिन यार उस बंदे की पेटी ही नहीं बनी बहुत जल्दी रिवाइव देबाया है इन्होंने खेर यहां से मैं घर के अंदर भग जाता हूँ और ये सोकॉडना हमारी पेटी बनाने के लिए पूरी तयार है एक बंदा राइट से फ्लैंक कर रहा है और जहां तक मुझे पता है लेफ्ट से भी कोई फ्लैंक करने वाला है अब और ये लोग देखो सोचते हैं कि हमें फ्लैंक करके पेलेंगे और इन्हें अभी पता चल रहा है कि यार फ्लैंक करना इनकी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि देखो उपर दो बंदे नोक पड़े हैं लेफ्ट में बंदा नोक कर दिया अब रिवाइफ करने कद्दू भी कोई नहीं जाएगा और आखिर कार जाके मुझे किले में लेंगी यहां पे और इनका बस एक ही बंदा बाकी है तो करना क्या यार रिवाइफ देने भगरे होंगे भाई पूरी जान लगा के और देखो गायब हो चुका है राइट से तो देखो राइट से भगूँगा तो वो मेरी भी पेटी बना सकता है जो उसमें आके यार बेहुसी नहीं घोनी तो लेफ्ट लूफ से जाएगे और देखेंगे की है किदर पे बंदा वो और यहां पे ये भाई गन हटाके इधर उदर भग रहे हैं रिवाइव देने के लिए ठीक है मेरे ख्याल से ये बंदा पहले आगे की तरफ गया लेकिन जो आगे बंदा था वो खुद ही ठिल गया एक किल भी आई थी मुझे बीच में उसके बाद भाई वापिस पीछे की तरफ आते हैं दूसरे बंदे को रिवाइव देने के लिए मतलब यार पहाड के नीचे तक आ गये थे ये रिंग रिंग के बहुत ही खतरनाक अब सोचो अगर चारों बंदे पहाड़ी पे होते ना अभी भी हमारी फाइट लगी पड़ी होती ठीक है मैं नौक करता वो रि पूरी टीम के साथ इसलिए देखो यार अगर फ्लैंक फ्लैंक मारते हो तो समल के करना जो भी करोगे खैर उसके बाद उन सब को पेल दिया और आगे एक डिरोप हो रहा होता है और बंदे मैं ढूणने की बहुत कोसिस करता हूं लेकिन यार हार मान के मैं बोलता हूं डिरो सारा बंदे बैठे हैं और मैं क्या करता हूं बेवोगुफों की तरह इनके मुपे गाड़ी रूब देता हूं और फंदो इंड़रका यहे ही इंड़रका फोगे वा लाट एक और स्कूरदे एक एक वोड़ा है लेप आप एक एक और एक और एक और एक और एक वोड़ाए और इस बगगी वाले बंदे को ठीक मेरे से क्या दुस्मनी थियार मैं पता नहीं कर पा रहा हूँ मैं यहाँ आगे साप कचकर मोच से टककर ले रहा हूँ हमारे भाई बगगी लाते और मेरे को कुचलने की कोशिज करते हैं और उपर से पेड़ पे बग्गी मार दी जिसकी वज़े से मैं कवर पे भी नहीं रह सका और यहां पे हम मुझे नहीं पता कैसे जिन्दा है भाई 10-12 बंदे होते हैं ठीके 12 जाता हो गया 9-10 बंदे होते भाई एक बंदा बग्गी लेके आ रहा है साइट से ठीके यहां पे पूरी 200 कोड अपने उपर बैठी पड़ी है भाई साइट से भग्गी लेके आ रहे हैं और मैं ये बात नहीं समझा यार गोलिया तो धैड़ पैड़ चली थी लेकिन आखिर में जाके हम दोनों को ही हर किसी से लड़ना पड़ा और उसके बाद भी पता नहीं कैसे अपर लोग अब भी जिन्दा है तो भाई लोग यार यहां पे 9-10 बंदों को पेलने के लिए लाइक के बटन को पेलना मत भूला यार मतलब पेल के बिलकुल नीला टैप कर दो और अगर आप नहीं है तो एंड में बोलते हैं सॉरी और इसके बाद मैं निकल पड़ता हूँ क्योंकि अभी किल की भूख मिटी नहीं है यार अभी बहुत बंदों को ठिलाना है केड़ी अभी नहीं बची अपनी तो गाड़ी लेता हूँ मैं दुबारा गुमाना चालू करता हूँ और इस जोन में बस एकी घर होता है घर मी क्या वो सस्था सा भेराउस होता है तो उसी के बगल में मैं गाड़ी रोकता हूँ और जहां तक मुझे लग रहा है यार कोई न कोई तो होना चाहिए इधर पे तो गाड़ी रोकता हूँ और देखू काँ बंदे होते हैं अब यहाँ पे एक अकेला बंदा साप बना होता है मतलब ठीक है भीया अब वे गिल्ली सूट है बहुत ही बढ़िया यार अभी से तो साप मत बनो कम से कम कैर इस साप की तो सीधा बेटी बनती है लेकिन देखो अभी हमें कदू भी नहीं पता की बाकी साप किदर है क्या वो साप बने भी है या फिर यार कहीं और पे जाके बैटे हैं अब देखो सीन क्या होता है एक अकेला साप यहां पे बना होता है और इसके सारे के सारे टीमेट जहां तक मुझे लगता है आगे वाले घर पे बैठे होते हैं तो आगे घर नहीं यार भेरा उसमें आगे वाले भेरा उसमें टोटल तीन बंदे बैठे होते हैं और उनका चौ और यहां पर मैं जाड़ी में हलका सा एज़स उज़स करके दो बंदे नोक कर देता हूँ और आगे वाले बंदे भी यार N24 वगरा चला रहे होते हैं तो बंदे नोक हो चुके हैं करना क्या थयार गाड़ी ठोको और पेटिया बना हूँ अब और यहां पर यार बंदा नेड कर रहा होता है इसलिए मैं रस्किया क्योंकि देखो भाई ने इतरना जादा डेमेज दे दिया था एउजी से मुझे लगा नी था बंदा मतलब प्री फायर देता है मैं डीट की तरह यार मूँ के सामने आ जाता हूँ हाना फिर भी मैंने उसे डेमेज दिया भाईरे मुझे डेमेज दिया दूसरा बंदा इनका बाहर आता है उसकी सीधा पेटी बनाते हैं मतलब उसको नौक करते हैं उसके बाद मैं हील करने बैट रहा होता हूँ लिकिन मैं देखता हूँ यार बंदा नेड़ खीच रहा है तो करना क्या था है यार अंदा रस करते हैं और पेल देते हैं इनको अब देखो जोन आ रहा है लिकिन जैसे तैसे गर के मैं इनसे M2 फोर उठा लेता हूँ जिसका कही पे भी कोई भी इस्तमाल नहीं किया जाएग हना और देखो जादा तर PUBG में क्या होता है जहां तक मुझे लगता है अगर घर के आसपास जोन है तो जादा तर टेम घर के आसपास ही जोन बनता है अगला तो देखो ये भेरा उस इतना हलका सा जोन में होता है कि क्या ही बताऊं मतलब जब भी मैं पीक करूंगा मुझे ड इंतेजार करता हूं सापो के आने का और इंतेजार करते करते यार बहुत लेट हो जाता है मतलब साप आपस में ठील जाते हैं कुछ तो और ये देखो मतलब क्या ही ये ये क्या ही ये काला सा क्या है जिसके मैं आरपार जा पा रहा हूं भाई पता ही नियार हो सकता है सिर्फ म दिख रहा हूँ और वो मेरी पेटी बना दे तो मैं बोलता हूँ या पब जी का कोई वरोसा निये कुछ भी गलत सीन होते हैं वापिस आजाओ डेट बंती मत करूँ मतला बारा दस बारा क्यों बोल रहा हूँ मैं दस बंदों के मुझे सामने गाड़ी पेल दी बज गए खु अफ़ी डेमेज हो सकता है खैर साप आगे आ रहे होते क्योंकि जो डंडे देता है उनके और साप इसपोर्ट भी करता हूँ मैं कुछ और एक साप की तो पेटी बन जाती है लेकिन यार इस भाई के और भी साप होंगे तो उन्हें ढूटने का भी काम जा रही है अभी के लिए तो अधाय ऑर यार प्र से वही सीन चले होते हैं साप के दो आगे साप साप के दो पीछे साप बोलू कितने साप ठीक है मतलब याуж और हार कोई साप था तो बोल तो मैं नहीं सकता लेकिन हाँ आखरी वंदा आखरी साप जो होता है वो किसई ओल टीम का होता है और भाई उठके दूसरे साप पे फाइरिंग दे रहे होते हैं जो की साप ही बना होता है और मुझे निलगता है आपको कुछ भी समाझ आ रहा होगा क्योंकि सब्दों से ज़्यादा मैं साप का इस्तेमाल कर रहा हूँ साप भी एक शब्दे खैर वो सब छोड़ो भाई लो गयार इससे ज़्यादा मैं सोच पे पड़ूँगा तो दिमाग खराब हो जाएगा आज के वीडियो में इतने ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए आखरी साप खड़े होके मेरे अगले साप की पेटी बनाना चाहरा होता है लेकिन आखिरकार सबकी किले मुझे मिल जाती है तो बच भाई लोग आज के वीडियो में इतने ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते वीडियो पे लाइक पे ना मत भूलना यार ठोक के बिलकुल इस नीले जोन की तरह नीला टैप कर दो और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब इसक्राइब क्योंकि ऐसे गलत सीन गलत सीन दो बार क्यों बूल रहा हूँ गलत सीन और ऐसी ढीटता तुम्हारा भाई करता रहता है तो सब्सक्राइब जरूर करना और भी ऐसे सस्ती वीडियो के लिए तो कल मिलते है भाई लोग यार जाते जाते एक एकस बैट चेक आउट करना मत बूलना उसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोक में तो कल मिलते है यार बाई बाई लोग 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 बाई